इस वीडियो में हम इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से मिले neolithic और chalcolithic विलेजेस का डिस्कशन करने वाले हैं, जो 7000 से 2000 बीसी के बीच में थे। इससे पहले वाली वीडियोस में मैंने इस पूरे चैप्टर की topic wise detailed discussion videos बनाई हुई हैं। तो ये ये अगर वीडियो आपको बहुत फास्ट लगती है रिविजन में तो आप उन डिटेल्ड वीडियोस को अच्छे से देख सकते हैं। ऑल्सो वन मोर थिंग, इस चैप्टर में मैप वर्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि सेटलमेंट्स और साइट्स की बेसिकली ट्रेसिंग बहुत ज़्यादा है कि कौन से कौन से एरिया में कब कब नवपाषाण गांव या chalcolithic गांव प्रॉप अप हुए। तो क्योंकि मैं मैप सीरीज़ पे अलग से वीडियोस बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने साइट्स के बारे में इतना डिटेल डिस्कशन नहीं किया है यहाँ पे। Let's start the chapter. जो फर्स्ट एग्रीकल्चरल विलेजेस हुए थे पूरे वर्ल्ड के, वो इमर्ज हुए थे 8000 से 6000 बीसी के आसपास से। इसमें वेस्ट एशिया सबसे प्रोमिनेंट एरिया था, यहाँ पे वीट और बार्ले की खेती चालू हुई थी और सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में शीप और गोट यहीं से मिलते हैं। कुछ और ऐसे नवपाषाण गांव हैं जिनके एग्जाम्पल हमें डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से मिलते हैं पूरे वर्ल्ड के, जैसे जेरेशो हो गया या फिर अलीकोश, मेहरगढ़, स्पिरिट केव, लहुरा देव। इन सब एरिया से हमें neolithic रिमेन्स मिलते हैं कि यहाँ लोगों ने एक हंटिंग गैदरिंग की लाइफ को धीरे धीरे गिव अप करके एक जगह सेटल होना स्टार्ट किया था। पॉटरी बना रहे थे और ट्रेडिंग कर रहे थे थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत, और यहाँ पे रह के वो खेती करना स्टार्ट कर रहे थे क्योंकि टूल्स इतनी मात्रा में हमें मिलते हैं और सीड्स मिल जाती हैं, बोन्स मिल जाते हैं कि एनिमल्स का पालतूकरण स्टार्ट हो रहा था। ये है पूरी एक neolithic लाइफस्टाइल। डोमेस्टिकेशन क्या होता है? अब जब प्लांट्स और एनिमल्स को उनके नेचुरल हैबिटेट से आप रिमूव करके उनको आर्टिफिशियल केयर देते हो तो उसकी वजह से उनके पीरियड दर पीरियड उनके अंदर ऐसे चेंजेस आते हैं जो आपके लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं और कहीं ना कहीं आपकी हेल्प की वजह से उनके अंदर भी कुछ इंटरडिपेंडेंस का वो बिहेवियर बन जाता है। उसी चीज़ को डोमेस्टिकेशन कहते हैं। डोमेस्टिकेशन क्यों हुआ होगा? डोमेस्टिकेशन अब इसका different different historians, archaeologist, scientist अलग अलग रीजंस देते हैं। गॉर्डन चिल्डे के अकॉर्डिंग कि क्योंकि इन्वायरमेंट में ऐसे चेंज आए होंगे जो थोड़े से ड्रास्टिक रहे होंगे कि सूखा ज़्यादा हो गया होगा, तो उसकी वजह से लोग एक ही जलवायु के, एक ही वाटर रिसोर्स के आसपास रहने लगे होंगे। और क्योंकि प्लांट, ह्यूमंस, एनिमल्स इतने क्लोज स्पेस में एक साथ रह रहे हैं तो एक्सपेरिमेंटेशन फिर नेचुरल था। फूड उत्पादन की तरफ उनका ये कदम इसी वजह से हुआ। वहीं दूसरी ओर ब्रैडवुड का कहना है कि ये जो पूरा एक्सपेरिमेंटेशन था डोमेस्टिकेशन से और खेती से, ये एक नेचुरल आउटकम है क्योंकि ह्यूमंस ऑलरेडी बहुत क्यूरियस प्रजाति है, उन्हें क्यूरोसिटी रहती है चीज़ें करने की, तो उनकी क्यूरोसिटी से, उनकी बेटर अंडरस्टैंडिंग से, एनवायरनमेंट से नेचुरली ये चीज़ हो गई। फाइन। बिनफोर्ड का दूसरी तरफ कहना है कि इन्वायरमेंटल चेंज और डेमोग्राफिक ग्रोथ, ये दो ऐसे फैक्टर्स रहे होंगे जिनकी वजह से ह्यूमंस ने कंसिडर करना स्टार्ट किया होगा। हो सकता है एक ही जगह पे बहुत ज़्यादा ह्यूमंस गैदर हो गए हों तो फिर हंटिंग गैदरिंग में दिक्कत आ रही हो, तो सोच रहे होंगे कि यार अब क्या करें ऐसा, और धीरे धीरे वो सोच रहे होंगे कि यार ये जो जंगली पौधे उग रहे हैं ये कभी तो छोटे होते हैं कभी बड़े हो जाते हैं, तो क्या हम भी उगा सकते हैं क्या इन्हें, किस तरीके से इस तरीके से शायद एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हुआ होगा। अब बात करते हैं कि डोमेस्टिकेशन हुआ है, इसका सबूत क्या है हमारे पास आर्कियोलॉजी में। देखिए, जब हड्डियाँ जब हड्डियाँ मिलती हैं पुरानी पुरानी, ऐसे चार हज़ार चार हज़ार साल पुरानी, पाँच हज़ार साल पुरानी, और उनका विश्लेषण किया जाता है। अगर आप एक सेटलमेंट में पाई गई भेड़ की हड्डियों को एग्जामिन करोगे और उसी टाइम की जंगल में पाई गई भेड़ की हड्डियों को एग्जामिन करोगे तो आपको ये दोनों हड्डियों में डिफरेंस दिख जाएगा। कैसे? जो डोमेस्टिकेटेड भेड़ है और जो वाइल्ड भेड़ है उनमें बहुत डिफरेंस होगा। डोमेस्टिकेटेड वाली भेड़ का जो दांतों का स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा अलग हो जाएगा, उसके टीथ्स छोटे हो जाएंगे, कमज़ोर हो जाएंगे, इसके इनके क्या है मसल्स भी वीक हो जाएंगे, इनके जॉइंट्स भी इतने डिफाइंड नहीं होंगे। यहाँ वाइल्ड में रहने वाले जो एनिमल्स हैं इनके डेंटल स्ट्रक्चर भी बड़े होते हैं, मसल भी बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, टीथ बड़े होते हैं, हॉर्न्स बड़े होते हैं, फैसेट्स जॉइंट के बहुत अच्छे से डिफाइंड होते हैं, क्योंकि इन्हें जंगल में सर्वाइव करना है, यहाँ आप इन्हें केयर दे रहे हो डोमेस्टिक वालों को, तो इसके हिसाब से वो ढल जाते हैं। फाइन। और अगर प्लांट्स में बात करें तो अगर एक डोमेस्टिकेटेड प्लांट है और एक वाइल्ड प्लांट है, उसमें ये डिफरेंस आ जाता है कि जो वाइल्ड प्लांट होता है उसको अपनी देखभाल खुद करनी है। अगर वीट है तो वीट प्लांट को अपनी देखभाल खुद करनी है, उसको न्यूट्रिशन खुद ढूंढना है, पानी खुद ढूंढना है, धूप से बचना है, जानवरों से खुद को बचाना है, पेस्ट से खुद को बचाना है, तो उसकी क्रॉप बनाने में उसकी एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, तो फल उसका कम बनता है, छोटा बनता है, छोटे छोटे गेहूं के दाने आएंगे। पर यहाँ डोमेस्टिकेटेड में आप उसको जंगली जानवरों को उसे खाने नहीं दोगे, गाय भैंस से बचा के रखोगे उसे, और उसको पानी भी उपयुक्त देते रहोगे, न्यूट्रिशन भी न्यूट्रिशन भी डालते रहोगे, तो उससे क्या होगा, पौधे का पूरा ध्यान अपना फ्रूट बनाने में होगा, तो इसके वेट के ग्रेन्स बड़े हो जाएंगे। तो जो फ़ायदा भी होगा, इंसानों को भी फ़ायदा है, प्लांट्स को भी फ़ायदा है। तो इसी इंटरेक्शन से, इंटरडिपेंडेंस से हमें अब हमें ऐसे भी वीट के दाने मिले हैं जो इतने बड़े हैं और ऐसे भी मिले हैं वाइल्ड वाले एरिया में जो छोटे हैं, तो उससे पता चलता है कि हाँ लोग डोमेस्टिकेशन कर रहे थे, जंगली आवरण से निकाल के पौधों को, जानवरों को अपने पास रख रहे थे अपने फ़ायदों के लिए। इंडियन सब कॉन्टिनेंट की अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं था कि अगर लोगों ने <laughs> एक बार खेती स्टार्ट कर दी तो वो हंटिंग गैदरिंग एकदम ही भूल गए। इनफैक्ट आज भी इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में ट्राइब्स जो रहती हैं वो यही लाइफस्टाइल प्रैक्टिस करती हैं, खेती प्रैक्टिस नहीं करती हैं। अंडमान एंड निकोबार में जाओगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारी ऐसी ट्राइब्स मिलेंगी जो आज भी अपना वही प्रिमिटिव लाइफस्टाइल रखना चाहती हैं। तो ऐसा नहीं था कि एक लाइफस्टाइल आ गई तो मतलब दूसरी डिसअपियर हो गई। फिर भी neolithic फेज़ को अच्छे से समझने के लिए हमने इसे पार्ट्स में डिवाइड किया है। जो फेजेस हैं वो है सात हज़ार से तीन हज़ार बी सी ई, फेज़ टू मतलब तीन हज़ार से दो हज़ार बी सी ई, फेज़ थ्री दो हज़ार से वन हज़ार बी सी ई तक। ये फेज़ इसलिए है कि इन फेज़ के अंदर हमें डिफरेंट डिफरेंट जगहों से neolithic विलेजेस के एविडेंस मिलते हैं। ठीक है, अभी हम सिर्फ सात हज़ार से दो हज़ार बी सी तक बात करेंगे इस चैप्टर में, और बाकी जो साइट्स हैं जो दो हज़ार से एक हज़ार बी सी में आएंगी neolithic साइट्स, वो हम चैप्टर फाइव में बात करेंगे। ठीक है, अब बात कर लेते हैं साइट्स की। ये जो साइट्स का पूरा रेफरेंस होगा ये मैं बहुत छोटा रख रही हूँ क्योंकि मैं साइट्स पे एक डिफरेंट वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं डिटेल डिस्कशन करूँगी मैप वाइज हर साइट का, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इससे पहले वाले जो वीडियोज़ हैं जिनमें मैंने डिटेल डिस्कशन किया हुआ है ऑलरेडी साइट्स पे, आप उसे भी देख सकते हो। सो इसको हम शॉर्ट और क्रिस्प रखेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, भारतीय महाद्वीप में सबसे पहले गांव कौन से थे जो प्रॉप अप हुए, कि सबसे पहले कौन सा ऐसा एरिया था जहाँ पे लोगों ने हंटिंग गैदरिंग की लाइफस्टाइल को छोड़ के अपने एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल में रहना चालू किया, खेती करना चालू किया। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं नॉर्थ वेस्ट वाले एरिया को, नॉर्थ वेस्ट इंडिया का, जो आज का प्रेजेंट डे पाकिस्तान है। अब इन मतलब उनको फ्रीडम मिली, वो क्रिएशन हुआ पाकिस्तान का, उससे पहले तो वो इंडिया का ही पार्ट थे, इसलिए हम इन साइट्स को इंडिया का पार्ट समझ के पढ़ लेते हैं। सबसे अच्छी जो साइट है वो है मेहरगढ़, डॉक्यूमेंटेड है बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ छः सात लेवल का ऑक्यूपेशन में देखने को मिलता है और अच्छे से हिस्टोरियन को लेयर बाय लेयर दिखता है कि कैसे लोगों ने अपनी लाइफ छोड़ी हंटिंग गैदरिंग की और धीरे धीरे सेटल करना स्टार्ट किया। पहले छोटे छोटे घर बना रहे थे, कच्ची ईंटों के घर बनाना चालू किए, धीरे धीरे फिर पॉटरी भी चालू कर दी, उसके बाद ट्रेड भी स्टार्ट कर दिया, खेती भी कर रहे थे, टूल्स भी अच्छे शार्प कर लिए, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेडिंग में भी इमर्ज हो गए। तो इस तरीके से मेहरगढ़ से हमें बहुत अच्छे वो देखने को मिल जाते हैं एग्जाम्पल्स। बाकी साइट जो यहाँ पर हैं वो हैं लेवान, गुमला, राना घुंडई, अंजीरा, सियादाम, किले गुल मोहम्मद, मुंडीगक, बालाकोट, नाल एक साइट है यहाँ पे इस साइड, ये नाल, इन सारी साइट से भी हमको नॉर्थ वेस्ट के एग्जाम्पल्स मिलते हैं कि कैसे लोगों ने नवपाषाण क्रांति को अपनाया, एक तरीके से नवपाषाण वो फेज़ में एंटर हुए। ठीक है, पेज बाय पेज साइट्स देख लेते हैं। फर्स्ट है मेहरगढ़। मेहरगढ़ के छः सात ऑक्यूपेशनल लेवल से उनके बारे में डिस्कशन है ये पूरा। सेकंड है गुल मोहम्मद, दम सादत, अंजीरा, सियादाम, मुंडीगक, ये अफगानिस्तान में है साइट, बाकी सारी पाकिस्तान में। डाबरकोट, राना घुंडई, सूर जंगल, झॉब वैली, गुमला, रहमान धेरी, शेरी खान, सराय खोला, नाल, कुल्ली, बालाकोट, घग्गर हाकड़ा। बेस घग्गर हाकड़ा एक साइट नहीं है, घग्गर हाकड़ा बेसिकली एक पॉटरी के संदर्भ में मेंशन हुआ है कि एक एम आर मुगल नाम के एक हिस्टोरियन थे पाकिस्तान की, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने नदियों के आसपास खोदना चालू किया घग्गर हाकड़ा नदी। जो हाकरा नदी बहती है ना पाकिस्तान से, इंडिया में जो पार्ट बहता है उस नदी का उसे घग्गर बोला जाता है और जो पाकिस्तान में पार्ट बहता है उसको हाकरा बोला जाता है। तो उन्होंने जब इस हाकरा नदी के आसपास उत्खनन किया तो उनको एक पॉटरी मिलने लगी और इस पॉटरी को जब उन्होंने देखा कि ये और भी साइड से मिलने लगी, इनफैक्ट ये अर्ली हड़प्पन लेवल से भी उनको मिल रही थी ये पॉटरी, तो उस पॉटरी को नाम दे दिया गया हाकरा वेयर। और जहाँ जहाँ से ये पॉटरी मिली उसका मतलब ये सबूत था कि वो neolithic सेटलमेंट्स उस उस एरिया में भी स्प्रेड हो गई थी, इतने वास्ट एरिया में। तो ये हमको इंडिया से भी मिलती है घग्गर हाकरा की pottery, in fact early Harappan level से भी मिलती है, हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट से मिलती है, भीरना से मिलती है।
नॉर्थ वेस्ट की हमने बात कर ली थी, अब विंध्यन रेंजेस और अदर एरियाज़ की बात करते हैं। ये वाला जो एरिया है इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ की डेट्स है वही पाँच हज़ार से छः हज़ार बीसी के आसपास के बीच की डेट्स हैं। चार साइट्स इंपॉर्टेंट है, लहुरा देव, कोलडेवा, महागड़ा, कुंजुन। इन चारों से हमें चावल की खेती के प्रमाण मिलते हैं, बहुत पुराने, चार पाँच हज़ार साल पुराने, तब से यहाँ चावल उगा के खा रहे थे लोग। इस एरिया में तो आज भी लोग चावल ही प्रीडोमिनेटली खाते हैं। ऐसा नहीं है इसे चार साइट्स ही, ऐसे चालीस पचास साइट्स मिली है neolithic इस पूरे एरिया से, पर हम डिस्कस इन चारों को किया क्योंकि ये डीपली अच्छे से एक्सकवेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट है neolithic, neolithic, chalcolithic and chalcolithic communities. अभी तक तो हम ऐसे ही पूरे डिस्कशन कर रहे थे नॉर्थ वेस्ट और उन चारों साइड के बारे में जो एकदम बहुत पुरानी है, सात हज़ार छः हज़ार बीसी से स्टार्ट हो रही है और वहाँ पे हमें तांबा नहीं मिल रहा है उस लेवल पे। लेकिन अब जैसे जैसे तीन हज़ार चार हज़ार three thousand four thousand B C के आसपास आने लगेंगे ना, तो लोगों में मेटलर्जी की समझ बढ़ जाती है, वो तांबा एक्सट्रैक्ट करना सीख जाता है अपने कोर से। तो इन साइड से हमें जो आगे पढ़ने वाले हैं, ऐसा नहीं है हर किसी से तांबा मिला है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ देम से तांबा मिलना स्टार्ट हो जाता है थोड़े थोड़े मात्रा में। ऐसा नहीं बहुत सारी मात्रा में, लेकिन थोड़ा बहुत तो तांबा मिलना स्टार्ट हो जाता है। कुछ साइट्स ऐसी हैं जो सिर्फ neolithic ही है, अभी उनसे तांबा नहीं मिल रहा है, कुछ ऐसी भी हैं जहाँ से तांबा मिल रहा है, ठीक है। पर ये साइट क्या तीन हज़ार से दो हज़ार बीसी के बीच की हैं, यही साइट्स थी ये सारी, ये चार चार ये सेंट्रल इंडिया के और ये नॉर्थ वेस्टर्न वाली जो बहुत ज़्यादा पुरानी थी, सात हज़ार आठ हज़ार बीसी वाली थी, इसलिए हमने इनको अलग से सेपरेटली डिस्कस किया था। नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्ट में सबसे पहले जो साइट्स हैं वो हैं बुर्जा होम, गुफरकल और हरीपरी गोम, ओलची बाग, पामपुर, पैंगजोम, सोमबुर एटसेट्रा। इसमें अच्छे से उत्खनन और डिस्कशन अभी बुर्जा होम और गुफक्रल का हुआ है। इसके अलावा भी बहुत सारी साइट्स हैं, पर आर्कियोलॉजी में वही साइट के बारे में पढ़ते हैं जो ज़्यादा अच्छे से डीपली डिस्कस होती है। नॉर्थ वाला जो पार्ट है इंडिया का वो इतना स्पेशल इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे हमें एक तो डॉग्स मिले हैं किसमें, बरियल्स में, ह्यूमंस के साथ ही, पहली बात तो। तो बुर्जा होम, गुफरकल, यहाँ से दोनों में हमें ऐसे, बुर्जा होम में स्पेशली हमें डॉग्स जो हैं वो अपने ह्यूमन मास्टर के साथ गाड़े हुए मिले हैं और पिट ड्वेलिंग्स मिले हैं कि लोग गड्ढे खोद खोद के उनमें रह रहे थे गड्ढों में। तो नॉर्थ जो पार्ट है इंडिया का, इसलिए दो चीज़ों की वजह से स्पेशल है, एक तो डॉग जो है वो ग्रेव में मिले हैं और गड्ढे खोद के लोग पिट ड्वेलिंग्स में रह रहे हैं, ठीक है। Now let's talk about Rajasthan. Rajasthan एक पूरा chalcolithic फेज वाला विलेज है। यहाँ से हमें दो कल्चर देखने को मिलते हैं जो तांबा हैवीली यूज़ कर रहे थे, क्योंकि राजस्थान में क्या है, कॉपर की माइंस है। अब क्योंकि कॉपर की माइंस इतनी ज़्यादा हैं तो लोग खेती से एक्सपेरिमेंट करें ना करें, वो कॉपर से एक्सपेरिमेंट ज़रूर कर गए थे। तो ये स्टेज जो है राजस्थान में, यहाँ ऐसा बोल जाता है मेसोलिथिक से डायरेक्ट chalcolithic तरफ गई है, neolithic तो इसे स्किप ही कर दिया है, ठीक है, क्योंकि खेती के प्रमाण चाहे मिले ना मिले, खेती के भी मिलते हैं हमें, लेकिन कॉपर तो ज़रूर यूज़ हो रहा था, ठीक है।
तो दो जो कल्चर्स की मैंने बात की थी वो है गणेश्वर जोधपुरा कल्चर, इसकी 80 से 90 साइट्स हैं, ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में प्रेजेंट है, सीकर, झुंझुनू, जयपुर वाला एरिया कवर करता है। और दूसरा है आहाड़ बनास कल्चर, बनास नदी उसके उसकी तरह उसकी वैली में लोकेटेड है ये कल्चर, उदयपुर के बाहर पड़ता है और इसमें जो है इसमें भी अस्सी नब्बे साइट्स हमको देखने को मिल जाती हैं। दोनों साइड जो हैं कॉपर काफ़ी मात्रा में यूज़ कर रहे थे, सिर्फ बना ही नहीं रहे थे खुद के लिए, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट भी चल रहा था यहाँ पे। जो साउथ की साइट है आहड़ बनास कल्चर की, वहाँ पे तीन साइट बहुत अच्छे से एक्सकवेट की गई हैं, वो है गिलुंद, बालाथल और आहड़, ये तीन साइट्स। गणेश्वर जोधपुरा के गणेश्वर और जोधपुर अच्छे से एक्सकवेटेड है। नेक्स्ट आते हैं मालवा रीजन पे। मालवा कौन सा रीजन होता है? जो राजस्थान का जो साउथ ईस्ट वाला पार्ट है और थोड़ा एमपी से लगता हुआ एमपी का नॉर्थ वेस्ट वाला जो पार्ट है ना, ये पूरा मालवा कहलाता है। इसमें जो chalcolithic कल्चर हमें देखने को मिलते हैं वो है कयात। कयात के बाद जो कल्चर आया वो था आहड़, फिर आया मालवा कल्चर। कयात कल्चर में हमें पॉटरी देखने को मिलती है दो तीन तरीके की। यहाँ से हमें तांबे के उपकरण देखने को मिलते हैं, चालीस हज़ार स्टीटेटाइट के मनकों वाली पूरी की पूरी माला मिल रही है और कुल्हाड़ियाँ मिल रही है, कॉपर के बैंगल्स मिल रहे हैं, ठीक है। अठारह सौ बीसी तक क्या है, कयात कल्चर जो डिक्लाइन हो जाता है उसकी जगह आहड़ ले लेता है, फिर आहड़ कल्चर के बाद मालवा कल्चर आ जाता है। नेक्स्ट है इस लाइन में वेस्टर्न डेक्कन। वेस्टर्न डेक्कन ये तापी और गोदावरी जो दो नदियाँ हैं ना, इनके बीच वाला जो ये कल्चर था ना पूरा, इसको वेस्टर्न कल इसको बोलते हैं वेस्टर्न डेक्कन का सबसे पहला कल्चर जहाँ पे हमें neolithic गांव के ट्रेसेस मिलते हैं। कल्चर और साइट में डिफरेंस होता है, आपको वो history के वोकैब में मिल जाएगा कि कल्चर और एक साइट में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो ये जो कल्चर है यहाँ पे उसको सुवालदा कल्चर कहते हैं। उसकी साइट में एक है काउथे, एक है दैमाबाद जो महाराष्ट्र में, और सुवालदा खुद एक साइट है तापी वैली में लोकेटेड है। नेक्स्ट है middle Ganga plain and eastern India. अब मिडिल गंगा प्लेन के बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था जब हमने कोलडेवा, महागड़ा, कुंझुन और लहुरा देव इन चारों साइट के बारे में डिस्कस किया। पर वो क्या है, बहुत पुराने टाइम की साइट्स थी, छः हज़ार सात हज़ार से ही वहाँ पे ऑक्यूपेशन स्टार्ट हो गए थे। पर अब जो हम साइट्स की डिस्कशन करेंगे ना, ये क्या है, नई साइट्स है, मतलब ये थोड़ी कम, मतलब तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार इसके आसपास से ये साइट्स जो है ऑक्यूपाई होना स्टार्ट हुई थी। तो सो यूपी और बिहार की सबसे ज़्यादा साइट्स है इसमें। यूपी की एक साइट है सोहागौड़ा, इसका अच्छे से उत्खनन हुआ है, यहाँ भी neolithic पीरियड है। बिहार की पांच साइट है जो अच्छे से उत्खनन किए हैं, चिरांद, सेनुआ, छेचर कुतुबपुर, मनेर, ताराडीह। मैप पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है ये सारी साइट्स। ताराडीह जो है वो बोधिगया टेम्पल के आसपास लोकेटेड है। ये पांचों साइट जो है इनमें थोड़ा बहुत तांबा का भी इस्तेमाल दिखने लग जाता है, neolithic लेवल्स भी दिखते हैं अलग अलग, ठीक है।
साउथ इंडिया की बात करते हैं। साउथ इंडिया में एक चौंकाने वाली बात यह है कि पेलियोलिथिक मेसोलिथिक साइट्स तो हमें बहुत मिली है साउथ से। जब इससे पहले वाले चैप्टर में हमने डिस्कस किया था कि कितने सारे टूल्स मिले हैं हमें, पूरे की पूरी इंडस्ट्री हमने नेवासा इंडस्ट्री नाम दिया हुआ है कि हाँ साउथ से इतने टूल्स मिल रहे हैं। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि साउथ से neolithic phase के एविडेंसेस बहुत कम मिलते हैं। जितने हमें नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट से और पूरा सेंट्रल इंडिया से मिल रहे हैं उतने मिलती नहीं है साइट साउथ में। और ये एक मिस्ट्री है हिस्टोरियंस के लिए कि ऐसा क्यों है, क्या खेती करना वहाँ सूटेबल नहीं समझा लोगों ने, या फिर लोगों को पसंद नहीं आई, या फिर एनवायरनमेंट सूटेबल नहीं था, क्या ऐसा रीज़न था कि लोगों ने इतना लार्ज स्केल पे खेतियाँ स्टार्ट नहीं की अर्ली लेवल्स से। यहाँ के जो neolithic लेवल्स है वो 2900 से 2400 बीसी के आसपास स्टार्ट होते हैं, तो ये काफ़ी लेट है as compare to north, north west, ठीक है। तो ये एक पजल है हिस्टोरियंस के लिए। neolithic साइट्स जो हैं साउथ इंडिया की, वो एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर से मार्क्ड है, उसको बोलते हैं ऐश माउंट्स, यानी कि राख का ढेर। सिर्फ मिट्टी मिट्टी के बीच में राख के ढेर दबे पड़े मिले हैं, और थोड़े बहुत नहीं, बहुत बहुत बड़े बड़े राख के ढेर। तो पहले तो हिस्टोरियंस को ये कन्फ्यूजन था कि राख के ढेर है किस चीज़ के, नेचुरल है क्या है, किसी वॉल्केनो से फट के निकले हैं। लेकिन बाद में ब्रूस फूट के एम्फेसिस पे सबसे पहले ये थ्योरी निकली थी कि ये काऊ डंग के हैं, गाय का जो गोबर है उसको सुखा के फिर उसको बड़ी मात्रा में इकट्ठा करके जलाए गए हैं, उसके ये, ये पूरे के पूरे माउंड है, ठीक है, उसका पूरा पूरा राख का पहाड़ है ये। तो क्यों जलाए उन्होंने काऊ डंग, क्या रीज़न थे? कुछ का मानना है कि कल्टिक सिग्निफिकेंस के लिए था, कुछ का मानना है कि हाइजीन के पर्पज़ से थे, कुछ का मानना है कि यार वो काऊ, काऊ पाल रहे हैं तो उनका डंग तो इकट्ठा होगा ही, फिर उसको जाने से पहले वो एकदम जला के जाते हैं तो उनका एक तरीके से गुड बाय होता था उस जगह को। मतलब अलग-अलग थ्योरीज हैं कि काऊ डंग इतनी बड़ी मात्रा में क्यों मिल रहे हैं। बस एक वो याद रखना है कि एक बहुत प्रोमिनेंट फीचर है। इसके अलावा जो साइट्स हमने, अ, डिस्कस करी है इस वाले सेक्शन में, उतनूर है वो आंध्र प्रदेश में, वतगल और बूदीहल कर्नाटक से। वतगल से हमें बीटल नट का सबसे पुराना एविडेंस मिला है। बीटल नट जो आप पान में रख के खाते हो ना, वही बीटल नट वतगल से। वतगल है, बूढ़ी हल है, बूढ़ी हल है। इसके अलावा, इसके अलावा और भी साइट्स हैं साउथ में, लेकिन वो हमें यहाँ पर डिटेल में डिस्कस नहीं किए। उनका आपको पूरा की पूरा चार्ट इस मैप में मिल जाएगा। इस मैप के बारे में मैं मैप क्लास में फर्दर डिस्कस कर लूँगी। नेक्स्ट जो है वो है एक लाइफस्टाइल का कि लोग जो फार्मर्स थे, neolithic फार्मर्स, वो किस तरह की लाइफस्टाइल जी रहे थे। क्या जैसे खेती स्टार्ट हुई उन्होंने अपनी हंटिंग गैदरिंग वाली लाइफ छोड़ दी होगी? ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर एक चीज़ स्टार्ट होती तो आप दूसरा कम्प्लीटली स्टॉप कर दो। हो सकता है वो मिक्स की लाइफ जी रहे हो, कभी थोड़ा बहुत उन्होंने नोमैडिक पेस्टोरलिज्म कर लिया, या फिर एक ही जगह पे रह के भी ज़रूरी नहीं है वो खेती करें ही करें, हो सकता है वो सिर्फ जानवर भी पाल रहे हो सकते हैं, तो आप कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। अब एक डिबेट जो परस्यू करती है वो ये है कि जो फार्मर की ज़िंदगी थी क्या वो इजी हुई खेती स्टार्ट करने से, क्या डिसएडवांटेज कोई है खेती करने की, या सिर्फ एडवांटेज ही एडवांटेजेस है। तो इस सेक्शन में हम डिस्कस करते हैं। देखिए पहली बात तो ये है कि फार्मर्स का डिसएडवांटेज डिस्कस करते हैं पहले। फार्मर्स जो हैं वो बहुत वल्नरेबल लॉट होते हैं ना, कि अगर बारिश अच्छी नहीं हुई है, सूखा पड़ गया ज़्यादा, उनकी पूरी की पूरी हार्वेस्ट ख़राब हो सकती है। या पेस्ट या डिजीज़ का अटैक भी पुराने टाइम में जब इतना फंगीसाइड और ये सब इतना प्रेवलेंट नहीं था, आज की मॉडर्न टेक्नोलॉजीज नहीं थी, तो क्रॉप्स को बचाना कितना उनके लिए नेचर पर डिपेंडेंट करता होगा। अगर रैट अटैक हो गया तो फिर अपने वो खेत को कैसे बचाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके के जो नेचुरल कैलामिटीज़ थे तो फार्मर्स बहुत वल्नरेबल थे उनसे। अगर उनकी पूरी फसल ख़राब हो गई तो पूरे उनके साल की मेहनत ख़त्म हो गई, इस तरीके से वो वल्नरेबल थे, ठीक है। लेकिन इस टाइप की लाइफस्टाइल में एडवांटेजेस भी बहुत हैं। अगर आप हंटर गैदरर हो तो आपको कॉन्स्टेंटली चिंता करनी पड़ेगी कि आपको कल क्या खाना है, आपको हंटिंग रोज़ करनी है, गैदरिंग रोज़ करनी है, रोज़ एक ग्रोवल करना है, रोज़ आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा। अब फार्मिंग में भी रोज़ हार्डवर्क है, लेकिन उसमें एक अश्योर्ड है कि अगर आप हार्डवर्क कर रहे हो इतने टाइम के लिए, उसके बाद आपके पास एक भंडार हो जाता है क्रॉप्स का, वो आप रोज़ सस्टेनेबली अपनी फैमिली के साथ बैठ के मील कर सकते हो, ठीक है। हंटिंग गैदरिंग में वो गारंटीड नहीं होता है। ऊपर से हंटर गैदरर्स जो होते हैं उनमें कॉन्स्टेंटली मूव होने की वजह से उनकी विमेन पे काफ़ी प्रेशर रहता है। तो अगर कोई विमेन प्रेग्नेंट है तो उसके लिए थोड़ी प्रॉब्लमेटिक रहती है चीज़ें। एल्डरली विमेन, चिल्ड्रन, इनके लिए सेडेंटरी लाइफस्टाइल ज़्यादा बेटर सूटेड रहती है, ज़्यादा कंफर्टेबल रहती है। तो इसकी वजह से हायर बर्थ रेट देखने को मिलता है सेडेंटरी लाइफस्टाइल में, और हायर, अ, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ जाती है, क्योंकि एक जगह आप रह रहे हो तो आप बेटर एनवायरनमेंट को जान पाते हो, बेटर उसका यूटिलाइज कर पाते हो, ठीक है। एक क्वेश्चन जो हिस्टोरियंस के मन में अभी उठता है कि ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट हुआ था डोमेस्टिकेशन का और प्लांट, अ, का पूरा प्रोडक्शन का, इसमें क्या विमेन फोर फ्रंट पे थी? तो बहुतों को लगता है कि हाँ, ये देखो विमेन जो है घर पे रहती थी, चिल्ड्रन के साथ रहती थी। अगर पॉटरी बनानी है, पॉटरी अब एक जना तो बना नहीं पाएगा, अगर उसको व्हील को घुमाना है, आज की तरह मोटर तो थी नहीं, तो वो हाथ से एक जना घुमाता था और दूसरा जना चाक बनाता था। तो है ना, हो सकता है चिल्ड्रन हेल्प करती हों, घर की विमेन मिलके एक साथ पॉटरी बनाती होंगी। और हंटिंग, हंटिंग गैदरिंग में भी हंटिंग वाला एस्पेक्ट मेन संभालती थी, तो गैदरिंग वाला विमेन संभालती थी। तो क्योंकि वो गैदर कर रही हैं तो वो हो सकता है उन्होंने उनके पास ज़्यादा स्कोप था कि वो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की सीड्स वीड्स के साथ एक्सपेरिमेंट करें। तो इस तरीके से ये माना जाता है कि सबसिस्टेंस में विमेन का रोल बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है। इनफैक्ट अगर हम कल्ट्स की बात करें तो जो खा-, खेती वाला समुदाय था वो उनकी जो मान्यता और बिलीफ्स होते थे वो, वो डिफरेंट होते हैं नोमैडिक वाले उससे। कैसे नोमैड्स होते हैं, पेस्टोरल्स होते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, तो उनके लिए कौन से देवता या कौन से कल्ट्स इंपॉर्टेंट होंगे जो उसमें हेल्प करे। जैसे उनके लिए बारिश अचानक से ना आ जाए, बाढ़ ना आ जाए, एकदम सूखा ना पड़ जाए, है ना, एकदम से कोई कलामिटी ना आ जाए, उनके ऊपर थंडर स्टॉर्म ना हो जाए, तो वो ऐसे देवताओं की, ऐसे कल्ट्स की पूजा करेंगे जो इनकी तरफ हो। जैसे उनके लिए इंद्र सबसे इंपॉर्टेंट गॉड्स रहे होंगे। लेकिन जब आप धीरे धीरे खेती वाली लाइफस्टाइल में सेटल हो रहे हो तो आपके लिए फिर क्या इंपॉर्टेंट हो जाएगा? आपके लिए धरती धरती की उर्वरता क्षमता, फर्टिलिटी, ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना? बारिश होना, ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो धीरे धीरे आप एक फेमिनिन की ज़्यादा पूजा करने लगते हो, क्योंकि फर्टिलिटी और फेमिनिटी को जोड़ा गया है। जैसे एक बच्चे को जन्म देने की ताकत माँ में होती है, धरती में इतनी ताकत होती है कि वो क्रॉप्स उगा दे। तो आपको जो खेती वाले समुदाय है ना, उनसे टेराकोटा फिगरीन्स मिलती हैं, इनको मदर गॉडेसेस बोला जाता है कि यार क्योंकि खेती में फेमिनिन बिलीफ्स का, फेमिनिन पावर का इतना इंपॉर्टेंस, इतनी इतनी वो रही होगी मान्यता, तो इसकी वजह से लोगों ने कुछ मूर्ति टाइप से बनाया होगा पूजा करने के लिए। और ये जो हमें टेराकोटा फिगर्स मिल रही हैं, ये ये मिट्टी की बनी हुई, चिकनी मिट्टी की बनी हुई ये जो मूर्तियाँ टाइप है, ये पूजा करने में काम आती होगी, इसलिए इसको क्या बोल दिया गया है, मदर गॉडेसेस। पर इसके बारे में हम श्योर नहीं है अभी, ये सच में मदर गॉडेसेस से हो सकता है कोई खिलाना ही रहा हो, ठीक है, ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन है। इसके अलावा बुल फिगरीन्स मिली है काफ़ी सारी साइड से, इससे खेती का और कैटल रियरिंग का इंपॉर्टेंस हमें समझ आता है कि हमें राना घुंडाई, मेहरगढ़, मुंडीगाग, बालाकोट, गिलुंद, बालाथल और चिरांद, इन सबसे ऐसी टेराकोटा फिगरीन्स मिली। तो लोग इतने डाइवर्स एरिया में रह के भी कुछ कितनी सारी सिमिलर चीज़ें कर रहे हैं, बुल फिगरीन्स बना रहे हैं, मदर गॉडेसेस के फिगरीन्स बना रहे हैं, तांबा मिल रहा है ऐसी जगहों से जहाँ पे तांबा नहीं है, उत्पादन ही नहीं होता। तो इसका मतलब क्या है कि इंडिया में उस टाइम पे लोग इतने डाइवर्स डाइवर्स एरियाज पे रह के भी आपस में कनेक्टेड थे, लैंग्वेज सेम नहीं थी उसके बावजूद भी कनेक्टेड थे। तो कंक्लूड करते हुए इस चैप्टर को हमने ये देखा कि इसमें कैसे सात हज़ार बीसी के आसपास से लोग सेटल होना स्टार्ट करते हैं एक नवपाषाण लाइफस्टाइल में, और दो हज़ार बीसी तक के हमने साइट्स पढ़ी हैं, बाकी साइट्स हम बाद में पढ़ेंगे। इससे हमें ये भी पता चलता है कि कैसे लोग कहीं कहीं एरिया में तो एक neolithic लाइफ जी रहे हैं, कहीं वो chalcolithic जी रहे हैं, कहीं हड़प्पा के आने से एक अर्बन लाइफस्टाइल भी स्टार्ट हो जाएगी। तो कैसे इंडिया जैसे छोटे से सब कॉन्टिनेंट में भी अलग-अलग जने अलग-अलग चीज़ें कर रहे हैं, फिर भी एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है।